Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
यहाँ एक हज़ार दिन की कैंपेन शुरू हो गई। मैं समण हूँ। एक हज़ार दिन तक सारे समण संगी मैं समण हूँ, IamSaman, जितनी भी भाषा में है अपनी अपनी भाषा में हैशटैग के साथ में आगे बढ़ रहे हैं। इसके पर्चे आने वाले हैं, आएंगे भी, चौदह अप्रैल को लगातार लगेंगे। इसकी बुक भी आने वाली है, इसका और भी मटेरियल आने वाला है, बाकी मटेरियल आप खुद भी तैयार कर सकते हो। तो मैं समण हूँ, हमको ये क्यों याद करना चाहिए कि हम समण हैं? क्यों याद कराना चाहिए? लोगों को याद क्यों कराएं और हमको क्यों याद आना चाहिए? ये एक महत्वपूर्ण सवाल है, क्योंकि आपसे पूछेंगे इतने दिनों बाद आपको याद आया कि मैं समण हूं, अब तक आपको याद ही नहीं आया कि आप समण थे, आप आज अचानक याद करके बैठे हैं समण हैं, तो क्यों याद कराना चाहते हैं? क्यों आपको याद आया है ये और क्यों याद आना चाहिए? ये सवाल इंपॉर्टेंट है। ये जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे वैसे वैसे पूछेंगे लोग, और भी बहुत सारी बातें पूछेंगे, और ख़ास तौर से वो पूछेंगे जो लोग संगठनों में काम कर रहे हैं, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि SAMAN SANGH भी एक संगठन है और ये हमसे आगे जा रहा है। हम किसी से आगे नहीं जा रहे, हम सबके साथ हैं, सबसे पीछे हैं, पर हम अपना काम लगातार लगातार कर रहे हैं, क्योंकि हमारा काम अलग तरह का है, संगठनात्मक काम नहीं हमारा। हम कोई ऐसा नहीं कर रहे जिसमें प्रधान और उसमें जनरल सेक्रेटरी और चंदा वंदा होता है, बिल्कुल डिफरेंट है, जो संघ पर आधारित है वही कर रहे हैं। तो संघ को मैं समण हूं याद कराने की आवश्यकता क्या पड़ी? मैं समण हूं में जो समण है वो हमारी पहचान है, वो हमारी आइडेंटिटी है। हमारे जो लोग हैं उनसे जब हम पूछते हैं आप कौन हो, तो क्या बताते हैं? वो सबसे ज़्यादा थकेले लोग किस बात में हैं, सबसे ज़्यादा किस बात की थकान है उनको, उनके चौबीस घंटे में क्या घुसा रहता है, क्या घुसा रखा है। पैदा होते ही बच्चा बिल्कुल कोरा होता है, उसी के घर वाले, उसी के मोहल्ले वाले, उसी के रिश्तेदार उसको क्या घुसाते हैं? सबसे पहले घुसाते हैं जात। भारत में, भारत में उसको ये कोई नहीं बताता कि उसकी क्या आइडेंटिटी है क्या नहीं, उसकी आइडेंटिटी बताते हैं जात की। तो चलो जात पे बात कर लेते हैं। एक व्यक्ति अगर जात की आइडेंटिटी रखता है तो कितने लोगों को जोड़ सकता है और कितने लोगों से जुड़ सकता है? छह हज़ार सात सौ तैंतालीस तो जातियां बताई जाती हैं, फिर उपजातियां भी हैं, तो हजारों में हैं। तो कितने टुकड़े हैं?
आप उस जाति की आइडेंटिटी के साथ में कहाँ तक जा सकते हो? क्या जाति से बाहर जा सकते हो? आप जीवन भर अगर जाति की आइडेंटिटी अपने पास रखोगे तो अपनी जाति में भी ज़्यादातर लोगों से नहीं मिल सकते, क्योंकि जातियों के अंदर उपजातियां हैं और वहां टुकड़े हो रखे हैं बहुत ज़्यादा और उनमें झगड़े हैं। तो आपको चाहिए क्या? आपको बेनिफिट कितना चाहिए? आप चाहते क्या हैं? अगर आप बेनिफिट सिर्फ इतना ही चाहते हैं कि जाति में रह के थोड़ा बहुत आपको बेनिफिट हो जाए तो वो आपका उद्देश्य पूरा हो जाएगा। पर आपको जाति से बड़ा बेनिफिट चाहिए और पूरा देश का या दुनिया का बेनिफिट चाहिए तो आपकी पहचान देश की और दुनिया की होनी चाहिए और उससे बड़ी होनी चाहिए, तो तो बेनिफिट मिलेंगे आपको, वरना नहीं नहीं मिलेंगे। क्योंकि मैं यहाँ ये बात नहीं कर रहा कि जाति पैदा कैसे हुई है, मैं कई बार बता चुका हूँ, फिर भी जो नए लोग हैं उनको बता दें कि जाति कहीं कुछ होती नहीं है, ना ये कहीं लिखी हुई है, ना ना कहीं ये आती है, ना ये बनती है, ना बनाती है, ना इसका कहीं अता पता नहीं है। बाबा साहब डॉक्टर Ambedkar ने साफ बताया है कि ये मन से पैदा होती है और मन से ही ये खत्म होती है। इस पर कई सारी बातें हम कर चुके हैं, इसमें ज़्यादा नहीं जाते। तो आपकी जो पहचान अगर आप जाति की बताते हो तो छोटा सा दायरा बनता है, बस छोटा सा दायरा भारत में। इससे आपकी समस्या बड़ी वाली सॉल्व नहीं हो सकती। कोई शादी ब्याह की छोटी मोटी हो जाए रिश्ते रिश्तेदारियों की तो कर सकते हो, इससे ज़्यादा समस्या नहीं होती। दूसरा क्या आता है, दूसरा किसे पूछोगे कि भाई तुम्हारी क्या पहचान है, तो अपने धर्म के बारे में बताएगा, अपने मजहब के बारे में बताएगा, अपने मत मान्यता के बारे में बताएगा, अपने किसी संतवंत की जानकारी देगा। तो वो जो जानकारी है, वो जो पहचान है, वो उसकी धार्मिक, उसकी मत की, उसकी मतांतर की पहचान है। यानी कि वो जो उसने पैदा होने के बाद एडॉप्ट किया है, या जो पहचान उसको ये बताई गई है कि तुम्हारे पिताजी का, तुम्हारी माताजी का, तुम्हारे दादाजी का ये मत था, ये मतांतर था, ये मजहब था, ये धर्म था, तो तुम्हारा भी ये है, वो पहचान है। तो धर्म की पहचान जो होती है वो पैदा होने के बाद होती है और धर्म की पहचान बदलती रहती है। आदमी जब आज के समय कोई अपने आप को ये कहता है कि मैं सिख हूं, तो कितने साल पहले सिख है ये? पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ पहले उनकी कोई पहचान सिख नहीं थी, तो बदल गई है। यानी जो आज सिख हैं वो अपनी पहचान को बदल के आए हैं, अपनी धार्मिक मान्यता, अपनी मजहब की मान्यता बदल के आए हैं। कोई ये कहे कि मैं buddhist हूं, तो buddhist से पहले उनकी मान्यता कुछ और थी, आज उनकी buddhist है। कोई ये कहे कि मैं जैन हूं, तो जैन की मान्यता आज जैन है और छब्बीस सौ साल पहले वो जैन नहीं थे, क्योंकि महावीर जैन नहीं थे, तो उनकी मान्यता कुछ और थी। आज कोई ये कहे कि मैं मुस्लिम हूं, तो आज मान्यता उसकी मुस्लिम मान्यता धर्म है, मजहब है, पर जब यहाँ मोहम्मद साहब नहीं थे या भारत में मुस्लिम धर्म नहीं था तो वो उनकी मान्यता नहीं थी। तो मान्यताएं बदलती रहती हैं समय के हिसाब से, लोगों की इच्छा के हिसाब से। कोई व्यक्ति हर घंटे अपनी मान्यता भारत में बदल सकता है, संविधान कह सकता है आज़ादी है इसकी।
और ये भी आज़ादी है कि आप बिना किसी मान्यता, मत और मजहब की भी रह सकते हैं। यानी मत, मतांतर, मान्यता, मजहब, रिलीजन, धर्म, ये जीने के लिए आवश्यक नहीं है। आप बिना इसके भी देश में उतने ही अधिकार प्राप्त कर सकते हैं जितने अधिकार किसी मान्यता प्राप्त व्यक्ति को मिलते हैं, क्योंकि मान्यता निजी मामला है, ये आपकी पहचान निजी है। तो ये जो धार्मिक या मजहबी या मत की मान्यता है, ये ज़्यादा बड़ी नहीं है। कितने लोगों की मान्यता है? कोई बहुत ज़्यादा buddhist होगा तो कितने पूरी दुनिया में है? बताते हैं कि चार अरब लोग buddhist हैं, पर उनका कोई गढ़, उनका कोई समूह, कोई उनका कोई सेंट्रलाइज सिस्टम नहीं है। इसलिए मान्यता कहने भर की है, पर आपका समूह या आपके बेनिफिट कितने हैं? भारत के अंदर जो buddhist लोग हैं उनको बाहर के लोगों से जुड़ाव नहीं है, इसलिए उस मान्यता का बेनिफिट उनको नहीं मिलता। और यहाँ भी बहुत सारे सेक्टर हैं जो अलग-अलग काम करते हैं, वो आपस में मिलते भी नहीं हैं। कोई ये कहे कि वो मुस्लिम है तो बासठ फिरके हैं, बासठ प्रकार के टुकड़े हैं, लिखा हुआ है उसमें, और पूरे देश के अंदर अलग-अलग सिस्टम चलते हैं। बरेली का सिस्टम अलग है, इधर सहारनपुर के पास का सिस्टम अलग है, दिल्ली का सिस्टम अलग चलता है, हैदराबाद का सिस्टम अलग है, तो वो सिस्टम अलग है। बाहर बासठ प्रकार के उसके अंदर मत मतांतर खुद में चलते हैं। तो धार्मिक मान्यता में भी उनकी अलग मान्यता है, वो छोटी है। वैसे ही मजहबी सिख और सिख के अंदर मान्यता अलग-अलग है, वैसे ही जो और भी मान्यताएं हैं उनमें अलग-अलग सिस्टम चलता है। तो आप कितना फ़ायदा उठा सकते हैं रिलीजियस मान्यता से? क्योंकि बड़ी मान्यता के लिए आपको ज़्यादा लोग चाहिए और सब प्रकार के चाहिए। तो धार्मिक या मत या मतांतर या संत की जो मान्यता है वो आपको एक छोटे से दायरे में रखती है। जात से बड़ा दायरा है, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि लोगों की संख्या वहाँ ज़्यादा है, पर बहुत बड़ा दायरा नहीं है, क्योंकि टकराव बहुत ज़्यादा है और दुनिया में साढ़े चार हजार मत मतांतर हैं। भारत में भी बहुत सारे हैं, आप गिनोगे देखोगे तो ताज्जुब करोगे, जो बाहर से लोग आए हैं उनके मत मतांतर अलग हैं। तो ये पहचान बताओगे। कुछ लोग हमारे bamcef वाले पहले बहुजन मान्यता बताते थे कि बहुजन हमारा पहचान है, तो बहुजन में वो ये मान के चलते थे कि पचासी परसेंट लोग एक साथ हैं, पर बहुजन का फार्मूला फेल हो गया और बहुजन इस बात पर टिक गया, उनके खुद के टुकड़े हो गए, तो वो बहुजन नहीं हो पाए। वो बहुजन में टुकड़े करके अलग-अलग हो गए और वो अल्पजन में आ गए। आज वो खुद अल्पजन में हैं और जो लोग ज़्यादा कहीं इकट्ठे होते हैं वो बहुजन हो जाते हैं। तो बहुजन वाली पहचान जो चली थी वो धीरे-धीरे टूट गई और फिर बाद में वो सर्वजन में बदल गई। तो बहुजन वाली पहचान का कोई फ़ायदा अब नहीं होता। पॉलिटिकल लोगों को कुछ हुआ तो तब हुआ, अब उसका कोई फ़ायदा है नहीं, बल्कि उसके नुकसान ज़्यादा हो रहे हैं। कोई कहे कि मेरी मान्यता मूल निवासी है, बहुजन वाले लोगों में कुछ लोगों ने कहा कि हमारी मान्यता मूल निवासी है, तो वो कहते हैं हम मूल निवासी हैं और बाकी लोग विदेशी हैं।
तो भाई अमेरिका के अंदर जो यहाँ से गया व्यक्ति है, जो कनाडा के अंदर यहाँ से व्यक्ति गया हुआ है, वो जब यहाँ से गया तो उसकी मान्यता, उसकी जो पहचान थी वो समण थी, उसकी जो पहचान थी वो भारतीय थी। जब वो वहाँ गया तो वो वहाँ जाके अगर अपना ग्रीन कार्ड लेता है तो वहाँ की नागरिकता ले लेता है। अब वो भारत का नागरिक नहीं है, भारत मूल का तो है पर नागरिक वो कनाडा का या अमेरिका का या इंग्लैंड का है, और वो भारतीय मूल का उस समय तक है जब तक वो मरेगा। पर यदि उसके बच्चे वहीं पैदा होते हैं तो उनका मूल खत्म हो जाता है, क्योंकि फिर उनका जो बच्चे हैं वो वहाँ के सिटीजन हो जाते हैं पैदाइशी, उनका मूल वो देश हो जाता है। उनके जो ओरिजिनल पासपोर्ट बनते हैं उसमें नागरिकता उनकी वहाँ होती है। वो नागरिकता दूसरी ले सकते हैं किसी भी देश की, पर मूल उनका वो देश बन जाता है, तो वहाँ के मूल निवासी बन जाते हैं। तो जो यहाँ से समण गए हैं, अगर वो बाहर जाके रहते हैं तो क्या वो समण नहीं है? समण तो वो हैं, पर मूल निवासी वो उनके बच्चे नहीं रहेंगे। वो मूल निवासी हो सकते हैं पर उनके बच्चे नहीं हैं। ये लॉ कहता है, हर देश का कानून कहता है कि जिस ज़मीन पर जो बच्चा पैदा होता है वो वहाँ का ओरिजिनल सिटीजन होता है, उसकी ओरिजिनल सिटीजनशिप होती है, ना, उसकी नागरिकता होती है। तो आप कैसे कह सकते हो कि भाई मूल निवासी जो बाहर के लोग यहाँ आए हैं उनके बच्चों को आप मूल निवासी कह के कैसे मना कर सकते हो? पूरी दुनिया इस बात को नहीं मानेगी, क्योंकि ये पूरी दुनिया में कुछ लोगों का कब्जा नहीं हो सकता। ये समस्या आती है। आप क्या बनना चाहते हो? आप अगर मोहल्ले की पहचान बनाते हो या दुनिया की पहचान बनाना चाहते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप चाहते क्या हो। आप मोहल्ले में रह के मोहल्ले वाली पहचान बताओ या पूरी दुनिया के साथ जुड़ के पूरी दुनिया की पहचान बताओ। तो पूरी दुनिया की पहचान बताने के लिए हमारे पास जो शब्द है, जो शब्द है, वो समण है। समण इसलिए पूरी दुनिया में पहचान बताने के लिए है क्योंकि समण कोई पहचान देता नहीं है, कहीं से मिलती नहीं है, कहीं पासपोर्ट पर लिखा नहीं जाता है, कहीं ये दर्ज नहीं होता है। हम जैसे ही पैदा होते हैं वैसे ही हम समण होते हैं, और हम जब मरेंगे, हम कहीं भी रहें, किसी भी देश, किसी भी देश की नागरिकता लें, पर हम समण ही कहलाते हैं। तो जो वमण हैं वो भी पूरी दुनिया में कहीं भी रहें वमण ही कहलाते हैं। वो भारत में रहें या भारत के बाहर रहें, पर वो वमण ही रहते हैं। वमण कभी भी समण नहीं बन सकता, कोई सीढ़ी नहीं है, कोई रास्ता नहीं है। आप जात बदल सकते हो, आप अपना धर्म बदल सकते हो, अपना जो आपका सिस्टम है उसको बदल सकते हो, जो आपका मोहल्ला है उसे बदल सकते हो, जो आपका काम है उसे बदल सकते हो, आप अपना मूल बदल सकते हो, पर आप समण से वमण में नहीं जा सकते और वमण से समण में भी नहीं आ सकते। ऐसा कोई केस नहीं है कि कोई समण से वमण बना हो या वमण से समण बना हो।
बुद्ध समण थे, समण, वो वमण नहीं थे, पर बुद्ध के जो शिष्य सारिपुत्र मोगल्लान हैं वो समण नहीं थे। आज भी लोग उनको वमण बोलते हैं। यानी बुद्ध बनने के बाद भी आइडेंटिटी समण है और अरहत बनने के बाद भी जो मोगल्यान की और जो सारिपुत्र की आइडेंटिटी है वो वमण है। बेशक वो अरहत हो गए, पर उनकी जो आइडेंटिटी है वो वमण की है। तो दुनिया में जैसे इजराइल कहता है कि कोई भी हमारा यहूदी कहीं भी रहे दुनिया में, वो हमारे देश का नागरिक है, और वो यहूदी पहले है, बाद में उस देश का नागरिक है। ठीक वैसे ही भारत का समण कोई भी कहीं रहे, पहले वो समण है, समण संघ का वो मेंबर है, उसके बाद में वो किसी कंट्री का नागरिक है। समण उसकी यहाँ की पहचान है, जो किसी ने दी नहीं है, वो खुद जन्म के साथ लेके जाता है, उसको देने का अधिकार किसी का नहीं है। अगर वो समण में पैदा होता है तो ये जन्मजात पहचान उसके साथ चलती है और ये बदल नहीं सकती, उसके बच्चों की भी नहीं बदल सकती, किसी की नहीं बदल सकती। वो अपना देश बदल सकता है, अपना धर्म बदल सकता है, अपनी जात बदल सकता है, अपना काम बदल सकता है, अपना मोहल्ला बदल सकता है, अपना देश बदल सकता है, पर अपने समण होने की आइडेंटिटी को कभी भी नहीं बदल सकता। वो खुद भी चाहे तो भी नहीं बदल सकता। ठीक वैसे ही जो वमण है वो सब जगह मिलेगा आपको, वो सिखों में भी है, सिख वमण होते हैं, सिखों में समण भी होते हैं। जो यहाँ मुस्लिम हैं उनमें समण भी होते हैं, उनमें वमण भी होते हैं। जो यहाँ पर और भी जो रिलीजन है, बौद्ध हैं, उनके अंदर वमण भी होते हैं, समण भी होते हैं। जैनियों के अंदर समण भी होते हैं, वमण भी होते हैं। जो भी मत मतांतर हैं उसमें समण हो सकते हो। अभी तो जो अम्बेडकरवादी लोग हैं उसमें भी कुछ वमण आ गए हैं जो ये कहते हैं कि हमारे जो अनुयायी हैं, जो इष्ट हैं, वो डॉक्टर Ambedkar हैं, हम उनको मानते हैं। आप उनको मना नहीं कर सकते क्योंकि वो डॉक्टर Ambedkar एक यूनिवर्सल प्रॉपर्टी है, यूनिवर्सल पर्सनैलिटी हैं। और वो जो वमण है वो अपने आप को प्रोग्रेसिव वमण बोलते हैं कि हम डॉक्टर Ambedkar को मानते हैं। तो वो जो वमण हैं वो किसी भी व्यक्ति की मान्यता को मान सकते हैं, समण भी मान सकते हैं, दोनों का राइट है मानने का। इसलिए बुद्ध के अनुयायी समण भी हो सकते हैं, वमण भी हो सकते हैं, पर जो समण है वो समण ही रहेगा और जो वमण है वो वमण ही रहेगा। इस पहचान को पहचानने के लिए ज़्यादा आवश्यकता नहीं है सब मेहनत करने की, सिर्फ ये प्रचारित करना है कि हम समण हैं, मैं समण हूं, मैं समण हूं, मैं समण हूं। ये अगर हम प्रचारित करते रहेंगे तो सामने वाले को दो ही ऑल्टरनेट हैं, आइदर समण और वमन, या तो वो समण होगा या वमन होगा। हमारा किसी से कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, वो अपना काम करें, खूब तरक्की करें, देश का नाम ऊंचा करें, पर हमें भी देश का नाम ऊंचा करने के लिए तरक्की करने का राइट हमारे पास फर्स्ट राइट है, पहला राइट है, क्योंकि हम समन हैं और इस देश में समन कल्चर के ही वाहक हैं। इसलिए मैं समन हूं जो ये जो कैंपेन है एक हज़ार दिन की, ये एक बहुत महीन धागा है। कैसा महीन धागा है?
जैसे टावर पे, बहुत ऊंचे टावर पे कोई आदमी फंस जाए और उसके पास में नीचे आने के लिए कुछ ना हो और कोई पक्षी, कोई बाज उसको एक पतला सा धागा अपने पंजों में बांध के और वहां तक पहुंचा दे और वो उस धागे को धीरे धीरे खींचना शुरू करे। ऊपर टावर पे है जो कई सौ फीट ऊपर है, कई सौ मीटर ऊपर है, तो वो जैसे जैसे धागे को खींचेगा तो धागा बारीक बारीक आता चला जाएगा और थोड़े समय बाद देखेगा कि धागा थोड़ा मोटा होने लगा है और जब वो खींचता जाएगा, खींचता जाएगा, खींचता जाएगा तो धागा और मोटा होता चला जाएगा और खींचते खींचते एक समय ऐसा आएगा कि वो मोटा धागा रस्सी में बदल जाएगा और रस्सी फिर मजबूत हो जाएगी और फिर उस रस्सी को वो उस टावर से बांध के उस रस्सी के सहारे नीचे उतर आएगा। ठीक वैसे ही मैं समण हूँ कैंपेन है। ये देखने में छोटी आपको लगती है, छोटा धागा है, पर इसके परिणाम इतने भयंकर हैं जो आपके सारे कष्ट मिटा देंगे, सारे कष्ट। क्योंकि पहचान आदमी की उसका सुख, उसकी सुविधा, उसका विकास और उसकी सुरक्षा निहित करती है, उसको तय करती है कि इसकी पहचान क्या है। समण की जो पहचान है वो बहुत बड़ी पहचान है। किसी भी रिलीजन से, किसी भी मजहब से, किसी भी मत से, किसी मतांतर से, किसी जात से, किसी वर्ग से, किसी मोहल्ले से, किसी शहर से, किसी कंट्री से, उससे भी बड़ी है। अगर आपको यकीन नहीं आता है तो आप यहूदियों को देख लो। इजराइल में रहते हैं, छोटे से लोग हैं, पूरी दुनिया चलाते हैं, पूरी दुनिया का पैसा उनके पास है, सारी बड़ी बड़ी कंपनियां उनकी हैं, गवर्नमेंट उनके इशारे पे बनती हैं और वो इतने पावरफुल हैं, पर आराम से रहते हैं, पर रहते इकट्ठे हैं। उनके लिए बाकी सारी चीज़ें बाद में हैं, पर अपना इकट्ठा होने का, यानी मैं यहूदी हूं, ये स्लोगन उनके लिए फर्स्ट है। इसलिए उनको आज तक कोई हरा नहीं पाया, संख्या में कम है। कई बार दुनिया ने मिटाने की कोशिश की पर मिटे नहीं, वो फिर इकट्ठे हो जाते हैं और फिर वो बहुत तेज़ी से काम करते हैं और लगातार काम करते हैं अपने संघ के लिए और जीत जाते हैं। दुनिया बहुत कोशिश करती है उनको, सारा अरब कंट्री उनके पीछे पड़े रहते हैं, पर वो अकेले ही सबको देखते रहते हैं। ये ताकत होती है संघ की और ये ताकत होती है अपने उस मूल जो आपका जड़ से जुड़ा हुआ शब्द है उसकी, जो बताता है कि मैं समन हूं और ये मेरी जड़ें हैं। तो जड़ों में पानी देना है, तो जड़ों में पानी देने के लिए आपने क्या करना है। चौदह अप्रैल आ रहा है। चौदह अप्रैल को जो हमने कैंपेन यहाँ घोषित की है उसमें एक छोटा सा काम किया है हमने। वो बैज बन गया है, बैज आपको कल मिल जाएगा, सबको पीडीएफ पे व्हाट्सएप पे मिल जाएगा, आप अपने अपने यहाँ प्रिंट करा लें। आजकल डिजिटल प्रिंटिंग होती है, वो सस्ती होती है, उसको करा लें या ऑर्डर दे देंगे तो आ जाएगा। तो बैज लगाना हर एक व्यक्ति को, उस बैज में सिर्फ डॉक्टर Ambedkar का एक फोटो है, उसमें लिखा हुआ है मैं समण हूँ डॉक्टर Ambedkar, और पीछे हमारे कुछ महापुरुषों का फोटो है और हमारे टेन गोल्डन नियम है। वो आपने पिन के साथ में सबको हैप्पी जयंती कहते हुए, सबको शुभ जयंती कहते हुए, जयंती की शुभकामना देते हुए आपने वो लगाना है।
समण संघ का प्रचार नहीं करना है। आपने किसी भी व्यक्ति को भूल के ये नहीं कहना है कि आप समण संघ में आइए, हमारा समण संघ ऐसा, हमारा समण संघ वैसा, तारीफ मत करिए। आपका समण संघ अगर बहुत अच्छा होगा तो लोग खिंचे चले आएंगे, और अगर नहीं अच्छा होगा तो आप कितनी भी तारीफ करिए वो नहीं आने वाले हैं। पर आप ये कहिए, शान से कहिए कि मैं समन हूँ और आप भी समन हैं, आपको भी हैप्पी जयंती और मुझे भी हैप्पी जयंती। ये टैग मेरी तरफ से मैं आपको लगाना चाहता हूँ और आपका धन्यवाद। और एक फ़ोटो खिंचवाइए उसके साथ लगाते हुए और उसका फ़ोटो वायरल वायरल कीजिए। हैश टैग मैं समन हूँ, हैश टैग IamSaman और हैश टैग डॉक्टर Ambedkar जयंती या डॉक्टर Ambedkar, ताकि पता चले कि डॉक्टर Ambedkar जयंती पे हमने क्या किया क्या नहीं किया। ये काम हम जैसे जैसे करते जाएंगे वैसे वैसे हमारी चीज़ें बढ़ती जाएंगी। कोशिश करें कि अगर कहीं कोई भंडारा चल रहा है या पूरी सब्जी चल रही है, इज्जत से खिला रहा है, मान सम्मान के साथ खिला रहा है, हाथ फैलाकर नहीं के बोल रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है, उसके सर्व करने में एक बहुत शालीनता है और लगता है कि वो दिल से सर्व कर रहा है, दिल से सेवा कर रहा है, दिल से खिलाना चाहता है तो खाइए, अदरवाइज अपना खाना अपने साथ रखिए। लाइन में लग के हाथ फैला के भीख मांग के डॉक्टर Ambedkar की जयंती का अपमान मत कीजिए। उस दिन ना भी खाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर किसी को खिलाना है तो खुशी की बात है कि वो खिलाए, सबको खिलाए, पर इज्जत से खिलाए। ये भिखारियों की तरह जो लाइन में लगा लगा के डॉक्टर Ambedkar के अनुयायियों की बेइज्जती होती है और दुनिया में ये बात जाती है कि ये खाने के लिए कैसा करते हैं, वो टैग हमें हटाना है। हमने पिछली बार अपना अपना खाना लेके गए थे, कोशिश करें कि अपना खाना लेके आए, ना भी लेके आ पाएँ तो खाएं उसी का जो इज्जत से खिलाए। अगर इज्जत से ना खिलाए तो नकार दें, चाहे उसका खाना सड़ जाए, चाहे हम भूखे मर जाएं, पर नहीं खाना। हम स्वाभिमान लोग हैं, एक दिन में भूखे नहीं मरते। दस रुपये का बिस्कुट का पैकेट लेके खा लेंगे, बीस रुपये की बोतल की पानी पी के पी लेंगे, पर लाइन में लग के और भीख मांग के नहीं खाएंगे। इज्जत से कोई खिलाएगा तो बाबा साहब के नाम पे जरूर खाएंगे। और एक शहर एक जयंती, इसका हम एक हफ्ते तक प्रचार करेंगे। हालांकि लोग समझ रहे हैं इस बात को, पर हमें लगातार कहते रहना है कि महापुरुषों की एक शहर में एक जयंती एक दिन होनी चाहिए, अलग-अलग नहीं होनी चाहिए। ये सारी बातें हम करेंगे और बैज वाला काम हम बहुत तेज़ी से करेंगे। किसी का कोई प्रश्न हो तो वो पूछ सकता है। मेरी बात यहाँ समाप्त होती है। अगर किसी को कोई मेरी बात में कष्ट लगा हो, कोई खराब लगी हो, तो मैं संघ से माफ़ी चाहता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघ नमामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।